जो एक चरित्र है Karna का, वो इत- यहाँ BR Chopra में भी और, और भी जगह आपको देखने को मिलेगा, बहुत ग्लोरीफाई किया है कि मतलब Karna का अर्जुन के साथ कंपैरिजन, और ये तो इतना अच्छा था, इतना निपुण तो मानते ही हैं, लेकिन मतलब कैरेक्टर भी उसका इतना अच्छा दिखाया है कि इसके साथ तो इतना न्याय हुआ, ये देखो तभी वो उसके पास गया, सिर्फ उसी ने उसको पनाह दी, उसको इज्जत दी। तो इस तरीके की बातें होती हैं। तो ये जो चरित्र है Karna का, वेद व्यास जी की mahabharat में कैसा है?
अच्छा, Karna के लिए तो मुझे कम से कम 10-15 मिनट लगेंगे, तो मैं डिटेल में बताने वाली हूँ।
बिल्कुल, शुरुआत से शुरू करो।
तो मैं कहूँगी कि आ, अगर आप बुक लेते हैं, बुक पढ़ते हैं, तो उसमें एक चैप्टर है अ फ्रेंडशिप ऑफ डूम, जो अर्जुन, जो दुर्योधन और Karna पर है।
अच्छा।
वो मैं अवश्य चाहूँगी कि सब पढ़े, उससे बहुत क्लियर हो जाएगा दोनों के कैरेक्टर्स कैसे थे, इंक्लूडिंग Karna। या तो सबसे पहले तो लोगों को जो दर्द होता है Karna के लिए, स्पेशली जो बहुत सारे रिटेलिंग्स में है, वो किस कारण है?
हम्म।
चलो माँ ने त्याग दिया, वो तो फिर भी ठीक है क्योंकि वो तो काफ़ी टाइम तक जानता नहीं है कि माँ ने त्यागा। पर दूसरा है कि उसके साथ इसलिए अन्याय होता है, क्यों? क्योंकि उसका कोई इसमें फॉल्ट नहीं है, वो छोटी जाति का है, ऐसा हमें माना जाता है। छोटी जाति जो भी हम, I am using the term people use, right?
हम्म।
और सूत पुत्र, उसे सूत पुत्र, सूत पुत्र, तो सूत पुत्र को ऐसा समझा गया जैसे सूत पुत्र मतलब कोई गाली हो। यही सबसे बड़ा कारण है कि दुर्योधन Karna के लिए सबको थोड़ा सा वो सॉफ्ट कॉर्नर सा हो जाता है।
हम्म।
फिर दूसरा, कई कई जो रिटेलिंग्स है उसमें ये भी कहा जाता है कि द्रौपदी को Karna के लिए एक्चुअली प्रेम था, वो एक एंगल ला देते हैं जिसके कारण सॉफ्ट कॉर्नर। फिर वो सूतम नवरिया में सूत से शादी नहीं करूँ, जो मैंने, जो तो मैंने एक्सप्लेन कर दिया ऑलरेडी।
हम्म।
तो उस सबसे घड़ी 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 ऐसा बिल्डअप किया गया है कि बेचारा Karna, ठीक है।
हम्म, बेचारा Karna. हम्म।
तो मेन तो उसमें सूत का ये है, तो हम थोड़ा सा सूत को समझेंगे। जब हम सूत समझेंगे ना तो बहुत सारी चीजें ऑलरेडी क्लियर हो जाएंगी।
हम्म।
तो आ, आज का जो कास्ट नैरेटिव हम देखें तो हम देखते हैं कि केवल चार कास्ट है और सब लोग इस चार कास्ट में क्लासिफाइड है, स्ट्रेटिफाइड है, और हमको लगता है हमेशा से ऐसे था क्योंकि हम चार वर्ण की बात सुनते हैं।
हम्म।
परंतु अगर आप mahabharat, रामायण, स्पेशली mahabharat देखो तो बहुत क्लियर है कि वर्ण जो है ना वो केवल एक फ्रेमवर्क है।
हम्म।
जो रियलिटी थी, ऑन ग्राउंड रियलिटी, वो जाति थी जो जन्म से होती है, ठीक है। पर केवल चार जातियां नहीं थी, बहुत सारी जातियां थी। क्यों? क्योंकि पहले तो शायद वर्ण और जाति वन ऑन वन था, फिर उनके बीच इंटरमिंगलिंग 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 होते रहा। तो जब इवन ब्रिटिशर्स जब आए थे और उन्होंने पहला कास्ट सेंसस किया, तभी तीन हज़ार जातियाँ थी, ठीक है, जिनको क्लैरिटी भी नहीं थी वो कौन से वर्ण में बैठते हैं।
हम्म।
बट खैर, तो वो हमको mahabharat में भी दिखता है। mahabharat में व्यास जी ने स्वयं कितने सारे थर्टी टू जातियों का तो उन्होंने बताया और और भी होंगे, ठीक है।
हम्म।
तो ये कैसे अलग अलग जातियां, क्योंकि इंटरमिंगलिंग हुआ। तो जब एक क्षत्रिय पिता, मतलब क्षत्रिय पुरुष एक ब्राह्मण स्त्री के साथ विवाह करता है तो उनका जो बच्चा होता है उसको सूत कहा जाता है, ठीक है।
हम्म। अच्छा।
तो ये कोई लोअर जाति है ऐसा कुछ नहीं है। अच्छा, अब पहली बात तो वो मतलब क्षत्रिय ब्राह्मण का कंबाइंड है, ठीक है। अच्छा, अब लोग कह सकते हैं बट प्रताड़ना तो फिर भी हो सकती है क्योंकि मिक्स शादी कर ली, कास्ट के बाहर शादी कर ली, है ना। पर उसके लिए वी नीड टू सी, अगर हमको मानना है कि अगर प्रताड़ना हुई है तो हमको ये भी देखना पड़ेगा कि और कौन सूत है। अगर सबके साथ ऐसा हुआ है तब तो सही नैरेटिव है। अच्छा, तो सूत जो बहुत सारे सूतों का मेंशन आया हुआ है mahabharat में, सबसे पहले ही उनका मेंशन आता है, जैसे ही वो नारायणन नमस्कृत्य, ये जहाँ से जहाँ से श्लोक शुरू होता है कि mahabharat का पहला श्लोक, उसके बस आगे से सूत का पहला मेंशन आता है, आ, जिनका नाम है उग्रश्रवा सौती।
हम्म। हम्म।
अभी उग्रश्रवा सौती कौन कौन थे? तो अभिमन्यु का बेटा परीक्षित, परीक्षित का बेटा जन्मजय, और अभिमन्यु तो अर्जुन का बेटा ही हम जानते हैं।
हम्म।
तो जन्मजय का एक यज्ञ है जहां पहली बार वेदव्यास जी ने वैशंपायन को कहा कि तुम जन्मजय को mahabharat की कथा सुनाओ, क्योंकि जन्मजय जानना चाहता है कि मेरे पूर्वज क्या थे, उनके बीच इतना बड़ा युद्ध क्यों हुआ, वो तो सब धर्म के लोग थे।
हम्म।
तो वेदव्यास जी ने तब तक mahabharat का कॉम्पोजिशन कर दिया है और वैशंपायन जी को बताया। तो वैशंपायन जी शुरू करते हैं mahabharat बताना। पर वो यज्ञ था इसलिए बहुत सारे वहां पर मेहमान आए थे, उसमें से उग्रश्रवा साउती एक थे। उनका काम क्या था कि वो वो मुनि जैसे थे, वो भी ऋषि थे जो घूम घूम कर कथाएं कहते थे, ठीक है। तो वो नैमिषारण्य जाते हैं जहाँ दूसरे एक ऋषि शौनक है और उनके स्टूडेंट्स हैं। तो वो कहते हैं कि आप कहाँ से आ रहे हो? तो वो कहते हैं कि मैं आ रहा हूँ, ये जन्मजय के सर्पसत्र से, वहाँ mahabharat सुनाई गई। तो वो कहते हैं हमें भी सुनाओ। तो हम जो mahabharat सुन रहे हैं वो उग्रश्रवा सौती का वैशंपायन का नरेशन ऑफ mahabharat हम सुन रहे हैं जो जन्मजय को हुआ, ठीक है।
हम्म।
अभी उग्रश्रवा सौती सूत से सौती, वो भी सूत थे, तो इनको इतना डिस्क्रिमिनेशन होता तो क्या ऐसे ऋषि पद पर बिठा के उनसे कथा सुनी जाती? चलो ठीक है, वो एक। दूसरा, अच्छा ठीक है, तो कोई कहेगा ठीक है कथावाचक था, सारथी तो थे ही, ठीक है। अच्छा, अब सारथी में भी हमको लगता है अरे ड्राइवर, अरे अगर ऐसा होता तो कृष्ण को सारथी बनने को कहा गया, मतलब सारथी की कितनी वैल्यू हो गई वॉर में। सारथी को ना केवल क्षत्रियों के गुण होने चाहिए थे, पर इतनी बॉडी लैंग्वेज की समझ, युद्ध की समझ, युद्ध भूमि की समझ, क्या हो रहा है वॉरफेयर स्ट्रैटेजी की समझ, ये सब होना चाहिए था, क्योंकि उन पर केवल उनको घोड़े चलाने का काम नहीं था, जो उनका जो वॉरियर है उसको बचाने का भी काम था।
हम्म।
तो कोई भी क्षत्रिय, कोई भी सारथी नहीं हो सकता था। दे वर एक्सट्रीमली स्किल्ड और उनको भाव ऐसे था।
हम्म।
इसीलिए तो संजय है, उन इतना क्लोज थे धृतराष्ट्र के, और कृष्ण को सारथी बनाया गया। ठीक है, तो चलो सारथी वाली दूसरी बात। तीसरा, जब ये लोग अज्ञातवास में हैं, जब पांडव अज्ञातवास में हैं, विराट के नगर जाते हैं, वहां पर विराट का जो सेनापति है वो है कीचक।
अच्छा।
और ये जो कीचक है वो विराट की जो एक पत्नी है सुदेशना, उसका भाई है। कीचक भी सूत पुत्र है।
हम्म।
अच्छा, अब वो सूत है, उसकी बहन भी सूत है, तो मतलब राजाओं की शादियां भी होती हैं सूतों के साथ, और वो वॉरियर्स भी है, ठीक है, इसलिए क्षत्रिय भी है कीचक। और कीचक तो इतना शक्तिशाली है कि वो द्रौपदी को परेशान करता है, फिर भी राजा विराट कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि उनका कमांडर वो रहा है।
हम्म।
इतना वो शक्तिशाली है कि ऐसा कहा गया है कि केवल तीन लोग उसको मार सकते थे। एक्चुअली कीचक के युद्ध का दुर्योधन को लगता है कदाचित भीम है, उसका कारण भी ये है क्योंकि केवल तीन लोग कीचक को मार सकते थे, बलराम, कर्ण या भीम।
हम्म।
इतना वो शक्तिशाली था, तो वो भी सूत है, ठीक है। तो सूतों को पढ़ाया नहीं जाता था, वॉरियर्स नहीं थे, ऐसा भी नहीं था। पर ये कहाँ से आता है? पहले तो सूत शब्द का अर्थ डिस्टॉर्ट कर दिया गया, दूसरा उसमें ये घुसा दिया गया रीटेलिंग्स में, इंक्लूडिंग BR Chopra Mahabharat में, कि द्रोणाचार्य ने कर्ण को सिखाने से मना कर दिया।
हम्म।
ऐसा भी नहीं आता mahabharat में।
अच्छा।
कर्ण जो है वो द्रोणाचार्य का शिष्य है। कर्ण ने स्वयं भी ये काफी बार कहा है। पर आदि पर्व में तो हम ये देखते हैं कि जब द्रोणाचार्य अर्जुन पांडव कौरव को सिखा रहे हैं, तब और भी लोग उनके पास आते हैं जिसमें कर्ण भी है, और कर्ण तब से दुर्योधन को जा, जानता है, और वो हमेशा अर्जुन के साथ स्पर्धा करता है, ठीक है, वो हमेशा बहुत ही चलता था, बहुत मात्सर्य है उसको अर्जुन के लिए।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए एक बार वो द्रोणाचार्य के पास जाता है और कहता है कि मुझे सीखना है ब्रह्मास्त्र, आप मुझे ब्रह्मास्त्र सिखाओ। द्रोणाचार्य कहते हैं मैं तुम्हें ब्रह्मास्त्र नहीं सिखा सकता, तुम उसके अभी तैयार नहीं हुए हो। और वो ब्रह्मास्त्र वो किसी को नहीं सिखाते, केवल अश्वत्थामा को आधा सिखाया उन्होंने कि भेजना सिखा दिया, वापस बुलाना नहीं सिखाया, तो उन्होंने किसी को नहीं सिखाया।
हम्म।
तो वो कहते हैं ठीक है, अगर आप मुझे ब्रह्मास्त्र नहीं सिखाओगे तो मैं किसी और के पास जाऊंगा। तो द्रोणाचार्य कहते हैं ठीक है। ऐसे वो परशुराम के पास गए वहां, हाँ, पर आप समझ रहे हो, मतलब उसको द्रोणाचार्य ने मना नहीं किया सिखाने से।
वहां पे भी झूठ बोला कि मैं ब्राह्मण का पुत्र हूँ। हम्म।
और इसीलिए जब वो वो पैवेलियन में आता है जहाँ पर सारे पांडव कौरव सीखने के बाद अपनी स्किल्स दिखा रहे हैं, कि अपना सामर्थ्य दिखा रहे हैं, तब वो आता है, तब सबसे पहले वो जब कहता है कि मैं भी स्किल दिखाना चाहता हूँ, तब कोई उसे रोकता नहीं है, क्योंकि द्रोणाचार्य पहचानते हैं उसे, दुर्योधन भी पहचानता है उसे।
हम्म।
नहीं तो ऐसे कोई तो आ जाएगा, उसको क्या आप कहोगे नहीं नहीं मैं उसे अंग का राजा बना दूंगा। और उसने कहा तो ठीक, बाकी किसी ने विरोध क्यों नहीं किया? अगर इतनी कास्टिस्ट सोसाइटी थी और अगर ये ऐसा कोई होता तो किसी ने विरोध क्यों नहीं किया? अच्छा, अंग जो है, अंग देश जो है, कर्ण वहां से ही आता है, क्योंकि अधि अधिरथ राधा उसके जो माँ बाप हैं वो लोग अंग के हैं।
हम्म।
ये बहुत क्लियर है। जब वो चंपा नदी जहाँ से अधिरथ उठाते हैं कर्ण को, वो अंग में है और अधिरथ को महायशस्वी कहा गया है। तो लोगों को ऐसे लगता है जैसे पता नहीं बेचारा कितनी गरीबी में बड़ा हुआ है। ऐसा भी नहीं है, बहुत अच्छे से वो बड़ा हुआ है, बहुत प्यार से पला बड़ा है। पर सबसे बड़ा क्या है कि वो मात्सर्य कि मैं कर्ण से, मैं अर्जुन को हराना चाहता हूँ, और वो अचानक नहीं आया, वो उसको द्रोणाचार्य के आश्रम से जानता है, इसलिए वो है।
हम्म।
ठीक है, तो अच्छा, तो जो कारण जो कर्ण के लिए दिए गए हैं कि भाई बेचारे के साथ अन्याय हुआ, वो तो हुए ही नहीं है कहीं, तो वो कहाँ से सॉफ्ट कॉर्नर दिखाते हैं उनके लिए? mahabharat में तो नहीं हुआ है। mahabharat में जो कर्ण का कैरेक्टर है वो ऐसा है कि कदाचित दुर्योधन से अधिक उसको लड़ाई चाहिए थी।
हम्म।
जब भी किसी ने दुर्योधन को समझाने का प्रयत्न किया कि भाई तुम ये मत करो, तो फटाक से कर्ण बीच में कूद पड़ेगा, अरे आप लोग इसको क्यों बहका रहे हो, मैं हूं ना, देखना मैं कैसे करता हूँ। लोग कहते हैं कि कर्ण के साथ कास्ट डिस्क्रिमिनेशन हुआ था, कदाचित सबसे बड़ा कास्टिस्ट तो कर्ण स्वयं है। जब विराट युद्ध होता है तब द्रोणाचार्य कहते हैं अरे नहीं, कदाचित वो जो आपको वो दिखाई दे रहे हैं वो यूनक जो है वो कदाचित अर्जुन है, मुझे ये ठीक नहीं लग रहा, I see all bad omens here, ऐसे वो कहते हैं। तब अर्जुन कहता है क्या कि आ, ये जो ब्राह्मण होते हैं ना वो तो कावर्ड्स ही होते हैं, आप जाओ जाके सिर्फ पढ़ाने का काम करो, ये तो होते ही इस काम के, ये कोई लड़ाई वड़ाई कर नहीं सकते, ऐसा वो द्रोणाचार्य को कह रहे हैं।
हम्म।
ठीक है, उसके बाद युद्ध में, अच्छा वो बार बार कहता ही है कि भाई तुम चिंता मत करो मैं हूं ना, पर जब भी दिखाने की बात आई तब वो हमेशा हार गया।
हम्म।
विराट युद्ध में हार जाता है सबके साथ, अर्जुन अकेला है। गंधर्वों के साथ जब युद्ध होता है, जब गंधर्व दुर्योधन को पकड़ लेते हैं, कर्ण भाई साहब तो भाग गए। आप सोचो, फिर भी अगली बार जब वो सिचुएशन आई कि अर्जुन सामने है तो आ वापस आ गया, अरे मैं हूं ना, तुम देखना ये सब तुमको मिसगाइड कर रहे। ठीक है, फिर जब युद्ध होना है, अब वैसे तो हम कहते हैं दानवीर कर्ण, क्या उसने, क्या वो दान देता था?
हम्म।
हाँ। ठीक है, तो क्या दानवीर था? हाँ। पर अब जब युद्ध हो रहा है, आपने युद्ध के लिए इतना पुश किया है, आपने बिल्कुल नेगोशिएट होने नहीं दिया, तब फिर आपको आपके मित्र का देखना है ना। तब अगर इंद्र आपके पास आते हैं जिसका आपको पहले से वार्निंग मिल चुका है, तब आप क्यों दे रहे हो आपके कवच कुंडल?
सबके लाइफ में एथिकल डायलेमा आती है।
हम्म।
तो अगर कर्ण को देखो तो जब भी उसके सामने एथिकल डायलेमा आई कि धर्म संकट जब आया, तब उसने स्वयं को ही आगे रखा। इस केस में कवच कुंडल देकर, क्योंकि दानवीर कर्ण, अच्छा वो ऐसे ही तो नहीं दे दिए थे, उनने सामने इंद्रास्त्र भी मांग लिया था, ठीक है। अच्छा दूसरा एपिसोड, हमें पता है कि कर्ण बाहर बैठा था पहले दस दिन युद्ध के, तब क्या हुआ था?
अच्छा।
जो पा जो आ,
वो तो ये कहते हैं ना जो BR chopra में दिखाया है कि भीष्म ने लड़ने नहीं दिया।
नहीं तो ये गलत है। mahabharat में ऐसा पर, ऐसी परिस्थिति है कि दुर्योधन भीष्म से पूछते हैं कि आप हमारे और युधिष्ठिर के रथी महारथी कौन कौन है उसका एनालिसिस कीजिए।
हम्म।
तो वो सबका एनालिसिस करते हैं, ठीक है। फिर कर्ण की जब बारी आती है तो वो कहते हैं कि तुम्हारा ये जो मित्र है ना वो बहुत मानी और घृणी है, बहुत रेकलेस है, इसलिए इररिस्पेक्टिव ऑफ हिज स्किल्स मैं उसको रथी नहीं मानता, क्योंकि वो स्वभाव उसका बिल्कुल अच्छा नहीं है।
हम्म।
और अगर आप पहले के उसके जितने भी एक्शंस देखो तो वो वैसे ही उसने दिखाए हैं, ठीक है।
हम्म।
और द्रोणाचार्य भी मानते हैं, वो तो बचपन से जानते हैं कर्ण को, तो कर्ण को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो कहता है न योत्से, मैं जब तक गांगेय जीविती जीवती न योत्से, जब तक गांगेय जीवित हैं मैं युद्ध नहीं करूंगा।
हम्म।
क्यों? क्योंकि मेरे सामर्थ्य का श्रेय उनको मिल जाएगा, मैं जिताऊंगा पर श्रेय उनको मिल जाएगा, इसलिए मैं बाहर बैठूं।
हम्म।
अरे भाई ये क्या तुम्हारे अहंकार की बात है? तुमको अगर बुरा लगा है तो युद्ध में आके दिखाओ तुम्हारे में क्या है। तुम्हारे कारण ये युद्ध हो रहा है ना, तुमने दुर्योधन को सेटल नहीं होने दिया, तुम चाहते थे ही ये युद्ध हो, और अब जब बात आई तब आप बाहर बैठ रहे हो क्योंकि आपका अहंकार, आपका प्राइड, आपका ईगो हर्ट हो चुका है।
हम्म।
तो ये फ्रेंड, हम लॉयल्टी की बात करते कि अरे दो मित्र हो तो कर्ण जैसा, क्या आप चाहोगे ऐसा मित्र हो जिसने हर बार अपने आप को आगे रखा? पहली बात तो इतनी पूरी युद्ध कराई वो तो अलग बात है, but even one on one loyalty में जब भी वो सिचुएशन आई कि स्वयं का अहंकार, स्वयं वर्सेस दुर्योधन, तो उसने दुर्योधन को भी नहीं देखा। Of course I am I am being, ऐसे लग रहा है जैसे कि मैं बहुत एंटी कर्ण हूँ, और किसी किसी ने मुझे कहा कि अरे तुमने कर्ण को इतना नेगेटिव क्यों दिखाया है?
नहीं ये बात तो हम्म हम्म।
लाइक मैंने नहीं दिखाया, वेद व्यास का है। आपको ये नेगेटिव ऐसे लग रहा है कि ये बोल रही है क्योंकि आपने अब तक देखा है वो बहुत ज्यादा अच्छा कर्ण है, जबकि ऐसा नहीं है, इसमें नहीं है।
आपने हम्म हम्म।